Good morning class. Today we are going to discuss NCERT exercise question answer of lesson 10 respiration in organisms. ये चैप्टर बेटा अच्छे से लर्न हमने कर लिया है, तो आज इसकी एक्सरसाइज हम करेंगे। जो एनसीईआरटी एक्सरसाइज आपकी गिवन है बुक में पेज नंबर 118, ठीक है। तो बुक भी आप अपने साथ रखें ताकि वहां से आपको क्वेश्चन भी मिलते रहें और स्क्रीन पे क्वेश्चन और आंसर आपको मिलेंगे, ठीक है। होप के ये जो लेसन है ये आप लोगों ने अच्छे से इसको दोबारा से लर्न किया होगा, रीड किया होगा अच्छे से। तो चलिए आज इसके क्वेश्चन आंसर डिस्कस करते हैं। Why does an athlete breathe faster and deeper than usual after finishing the race? एक एथलीट रेस को फिनिश करने के बाद बहुत फास्टर और डीपर ब्रीद करता है एक यूजुअल मतलब नॉर्मल कंडीशन के कंपैरिजन में। नॉर्मल कंडीशन कौन सी है? जैसे अब हम बातें कर रहे हैं या बैठे हुए हैं, आराम से बैठे हुए हैं, तो अब हम जो ब्रीदिंग कर रहे हैं वो बिल्कुल नॉर्मल कंडीशन में है। और नॉर्मल कौन सी होती है? 15 टू 18 ब्रीद पर मिनट। ये एक नॉर्मल ब्रीदिंग रेट होता है जो हमने लर्न किया है कि एक जो नॉर्मल पर्सन है उसका ब्रीदिंग रेट होता है 15 से 18 तक ब्रीद पर मिनट, उसको हम एक नॉर्मल ब्रीदिंग रेट कहते हैं। बट एक एथलीट के केस में क्या होता है, जब वो रेस करता है या हैवी एक्सरसाइज करता है तो जो उसकी ब्रीदिंग है वो फास्टर हो जाती है और डीपर हो जाती है, ज्यादा डीप वो ब्रीद लेता है। ऐसा वो क्यों करता है, ऐसा क्यों होता है? तो बेटा चैप्टर है हमारा RESPIRATION, तो बहुत सारे जो क्वेश्चन के आंसर है वो RESPIRATION पे बेस्ड होंगे, इसीलिए आपको RESPIRATION का जो कंसेप्ट है वो सबसे पहले अच्छे से क्लियर होना चाहिए कि हमें RESPIRATION की जरूरत पड़ती क्यों है। सबसे पहला ही टॉपिक का फर्स्ट क्वेश्चन यही था, why do we respire, हम क्यों RESPIRATION करते हैं? भाई हमारी बॉडी को चाहिए होती है एनर्जी, और एनर्जी कैसे मिलेगी? जब फूड ब्रेकडाउन होगा। अब फूड तो ब्रेकडाउन डाइजेशन से भी हो जाता है, बहुत सिंपलेस्ट फॉर्म में चला जाता है, तो क्या उससे हमें एनर्जी मिल जाती है? नहीं मिलती। अल्टीमेटली फूड की ब्रेकडाउन तब मानी जाती है जब वो ऑक्सीजन के साथ कंबाइन होता है। यस, डाइजेशन तो हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन में लगभग फिनिश हो जाता है और उसके बाद स्मॉल इंटेस्टाइन में क्या होते हैं? फिंगर लाइक स्ट्रक्चर, विलई, वो फूड को एब्जॉर्ब करके ब्लड में मिक्स कर देते हैं। अब ब्लड में फूड तो मिक्स हो चुका है, तो क्या उससे हमें एनर्जी मिल गई? अभी तक नहीं मिली है। उसी ब्लड के अंदर ऑक्सीजन मिक्स होती है और वो ऑक्सीजन और डाइजेस्टेड फूड जब आपस में कंबाइन होते हैं तब जाके एनर्जी रिलीज होती है। ये प्रोसेस होता है बॉडी में एनर्जी रिलीज होने का। तो बॉडी रिलीज एनर्जी कब रिलीज होती है बॉडी के अंदर? जब उसको ऑक्सीजन मिलती है, ऑक्सीजन मिलती है। और जितने ज्यादा अमाउंट में हमें एनर्जी चाहिएगी उतने ही ज्यादा अमाउंट में बॉडी क्या करेगी? ऑक्सीजन लेगी, ऑक्सीजन लेगी। और ऑक्सीजन हमें एटमॉस्फेयर से लेनी है। तो जब हम कोई काम नहीं करते हैं नॉर्मल सी कंडीशन में, तो बॉडी को ठीक ठाक ऑक्सीजन चाहिए होती है जो आराम से मिल जाती है 15 टू 18 टाइम ब्रीद करने से। लेकिन जब हैवी एक्सरसाइज या कोई एथलीट रनिंग करता है तब उसकी बॉडी को एक्स्ट्रा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, और एक्स्ट्रा एनर्जी की रिक्वायरमेंट है तो एक्स्ट्रा ऑक्सीजन उसको चाहिए होगी। यस, सिर्फ एक्स्ट्रा फूड खाने से एनर्जी नहीं आएगी, एक्स्ट्रा ऑक्सीजन भी चाहिएगी। और एक्स्ट्रा ऑक्सीजन हम कैसे लें, एटमॉस्फेयर के अंदर से कैसे लेंगे? भाई नॉर्मल तो हम 15 टू 18 टाइम ब्रीद कर ही रहे हैं, तब तो हमें इतनी ही ऑक्सीजन मिलती है जितने से हमारा काम चल जाए, ठीक ठाक से एनर्जी हमें मिले। लेकिन जब ज्यादा एनर्जी चाहिएगी तो ज्यादा ऑक्सीजन, और ज्यादा ऑक्सीजन के लिए फिर क्या करना पड़ेगा एथलीट को? फास्टर ब्रीद करना पड़ेगा, तेज तेज ब्रीदिंग करनी पड़ेगी, यानी कि उसका ब्रीदिंग रेट जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। और ब्रीदिंग रेट के इंक्रीज होने से वो ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन को इनहेल करेगा। एंड डीप ब्रीथ, काफी गहरी सांस उसको भरनी पड़ेगी ताकि अंदर तक बहुत ज्यादा वो ऑक्सीजन को फिल कर सके, फिल कर सके। एक सिंपल सा एग्जांपल आप ले सकते हैं, एक छोटा सा बैलून है, उसमें आप नॉर्मल सी हवा भरते हैं तो वो थोड़ा सा उसका साइज इंक्रीज होता है। एक उसमें बहुत ज्यादा हवा भर देंगे तो क्या होगा, उसका साइज और ज्यादा इंक्रीज होगा। ऐसा ही हमारे लंग्स हैं, हम इनमें एक 15 टू 18 टाइम ब्रीद करके एक तो हवा भरते हैं, तब ये क्या होता है, इनका साइज इंक्रीज होता है। और एक इसमें डीपर ब्रीद, गहरी सांस भरेंगे, गहरी सांस लेने से क्या होगा, और ज्यादा ऑक्सीजन इनके अंदर फिल हो जाएगी। तो जितना ऑक्सीजन हमारे लंग्स में होगा उतना ही फिर वो कहाँ पे जाके मिक्स होगा, ब्लड में। जितना ज्यादा ऑक्सीजन ब्लड में जाएगा उतना ही ज्यादा वो फूड के साथ कंबाइन होगा, उतनी ज्यादा RESPIRATION होगी। जितना प्रोसेस RESPIRATION का फास्ट होगा उतनी ज्यादा ज्यादा एनर्जी रिलीज होगी। और एक एथलीट को जो फास्ट रनिंग करता है या हैवी एक्सरसाइज करता है उसको चाहिए क्या, उसको एनर्जी चाहिए। तो ये सारा प्रोसेस है बेटा कि why does an athlete breathe faster and deeper, क्यों फास्टर और डीपर ब्रीद करता है than usual after finishing the race, race को फिनिश करने के बाद, ठीक है। तो वो अपनी एनर्जी की जो रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल करने के लिए उसको ज्यादा ऑक्सीजन चाहिए, और ज्यादा ऑक्सीजन चाहिए तो उसको फास्टर ब्रीद करना पड़ेगा। That is the explanation.
चलिए अब आंसर को रीड करते हैं। An athlete need to supply extra energy to his muscle cell which have worked hard during running. भाई उसकी जो मसल्स हैं, उनकी जो सेल हैं, रनिंग में उन्होंने बहुत ज्यादा काम किया है, अब उनको बहुत ज्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट है। For this he breathe faster and deeper so that more oxygen is supplied to the cell. तो इसको फुलफिल करने के लिए क्या करते हैं, कोई भी एथलीट फास्टर और डीपर ब्रीथ करता है। This speed up the breakdown of food, as a result more energy is released. ठीक है, जो ब्रेकडाउन ऑफ फूड का जो प्रोसेस है वो फास्ट हो जाता है और जितनी जल्दी से फूड ब्रेकडाउन होगा उतनी ही जल्दी से हमें क्या मिलेगी, एनर्जी मिलेगी बॉडी को। और एनर्जी ही एथलीट की बॉडी को चाहिए, क्योंकि सिंपल सा एनर्जी की डेफिनेशन होती है कि भाई हम क्या, किसको एनर्जी कहते हैं, ability to do work, capacity to do work. जो काम करने की हमारी जो क्षमता होती है उसी को तो एनर्जी बोलते हैं हम। और हम काम कब कर पाएँगे, जब हमारे पास एनर्जी होगी। अब एक एथलीट का क्या काम है, रनिंग, ठीक है, तो वो रनिंग कब कर पाएगा, जब उसको एनर्जी मिलेगी। और एनर्जी ज्यादा से ज्यादा ऑक्सीजन आएगी, ज्यादा ऑक्सीजन आएगी तो RESPIRATION का प्रोसेस क्या हो जाएगा, फास्ट हो जाएगा। अब आप देखेंगे कि RESPIRATION वर्ड मैंने कहीं यूज नहीं किया है आंसर में, बट आप कर सकते हैं। ये जो ब्रेकडाउन ऑफ फूड है with the help of oxygen, इसी को तो हम क्या कहते हैं, RESPIRATION। ये डेफिनेशन में RESPIRATION की डेफिनेशन तो यही आई थी ना, तो ये RESPIRATION का ही प्रोसेस है बेटा, भले ही मैंने RESPIRATION वर्ड कहीं पे नहीं लिखा है, आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो this speed up the breakdown of food, as a result more energy is release. और कौन से ब्रेकडाउन की हम बात कर रहे हैं, वो डाइजेशन वाले की बात नहीं कर रहे हैं, ये सेल के अंदर होता है, ब्लड के अंदर होता है, क्योंकि डाइजेस्टेड फूड ऑलरेडी ब्लड में मिक्स हो चुका है और अब उसके साथ क्या ऐड हो जाएगी, ऑक्सीजन ऐड हो जाएगी, तो लार्ज अमाउंट में एनर्जी रिलीज होगी। नेक्स्ट है बेटा क्वेश्चन आपका, list the similarity and differences between aerobic and anaerobic RESPIRATION. Aerobic और एनारोबिक RESPIRATION में क्या सिमिलैरिटीज हैं और कौन-कौन से डिफरेंस हैं। तो सिमिलैरिटी तो बड़ा सिंपल है बेटा, हमने इक्वेशन भी देखी है, क्या होता है कोई भी RESPIRATION हो कि भी जो फूड है with the help of oxygen breakdown होके एनर्जी और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होती है, ये तो दोनों में ही कॉमन है। बट एरोबिक और एनारोबिक में डिफरेंस क्या है, एरोबिक जो RESPIRATION है वो होती है in the presence of oxygen, anaerobic होती है in the absence of oxygen.
तो ये दोनों के अंदर डिफरेंस रहेगा। तो सिमिलरिटी क्या है? In both aerobic and anaerobic respiration food is broken down to release energy. Food जो है वो एनर्जी रिलीज करता है, ये दोनों में कॉमन है, दोनों की सिमिलरिटी है। Differences between aerobic and anaerobic respiration. Aerobic respiration में क्या होता है बेटा? It is the process of breaking down of food in the presence of oxygen. Then anaerobic, anaerobic में क्या रहेगा? It is the process of breaking down of food in the absence of oxygen. Aerobic में इन द प्रेजेंस आएगा, एनारोबिक में in the absence of oxygen आएगा। यस। अब एरोबिक के प्रोडक्ट क्या रहेंगे? End product are carbon dioxide and water. ये मैंने फॉर्मूले लिखे हैं बेटा, CO2 and H2O। ये जो O2 है ये थोड़ा 2 जो है बॉटम में लगाते हैं बेटा, आपको याद होगा सिक्स्थ में मैंने CO2 और H2 आपको लिखना सिखाया है, ये थोड़ा बॉटम में रहेगा CO2 and H2O, ठीक है। एनारोबिक में क्या एंड प्रोडक्ट रहेंगे? End product of anaerobic respiration can be lactic acid और कार्बन डाइऑक्साइड एंड अल्कोहल। जो एंड प्रोडक्ट है रेस्पिरेशन के वो लैक्टिक एसिड भी हो सकता है और अल्कोहल भी हो सकता है एंड कार्बन डाइऑक्साइड। कब होता है लैक्टिक एसिड बेटा? मसल्स के केस में, जब हमारी मसल्स में एनारोबिक रेस्पिरेशन होती है तो लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस होता है। और अगर हम यीस्ट का केस लें जिससे हम अल्कोहल, बियर, ये जितने भी बेवरेजेस हम बनाते हैं, अल्कोहलिक बेवरेजेस, वहाँ पे हमें किसकी रिक्वायरमेंट होती है? यीस्ट की। और यीस्ट ब्रेकडाउन होके, एनारोबिकली ब्रेकडाउन होके क्या प्रोड्यूस करता है? अल्कोहल प्रोड्यूस करता है। तो ये दो इक्वेशन आपने लिखी थी एनारोबिक रेस्पिरेशन में। एरोबिक में तो एक ही होती है। Aerobic respiration it take longer time to release energy. Aerobic respiration में काफी टाइम लगता है बेटा एनर्जी रिलीज होने में, जबकि जो एनारोबिक रेस्पिरेशन है it is a fast process as compare to aerobic respiration. Anaerobic थोड़ा फास्ट प्रोसेस होता है क्योंकि इसको ऑक्सीजन की जरूरत नहीं है, ये बॉडी के अंदर बिना ऑक्सीजन के ही एनर्जी रिलीज करता है और तभी बॉडी में लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस हो जाता है। और लैक्टिक एसिड जहाँ पे प्रोड्यूस होगा हमारी बॉडी में क्रैम्प्स आ जाएँगे, पेन होना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसको ऑक्सीजन की जरूरत ही नहीं है, तो इसलिए फास्ट प्रोसेस है। एरोबिक रेस्पिरेशन थोड़ा स्लो प्रोसेस है, लंबा टाइम लेता है एनर्जी रिलीज करने में। Aerobic respiration it produces a large amount of energy. Yes, भले ये लंबा प्रोसेस है लेकिन इसमें बहुत ज्यादा अमाउंट में एनर्जी रिलीज होती है। और एनारोबिक रेस्पिरेशन में क्या होगा? It produces a small amount of energy as compare to aerobic respiration. Anaerobic में एरोबिक रेस्पिरेशन के कंपैरिजन में स्मॉल अमाउंट में एनर्जी रिलीज होती है।
Example of aerobic respiration, it occur in the most plants and animals. बहुत सारे जो हमारे प्लांट्स हैं और बहुत सारे एनिमल हैं, उन सभी में क्या होता है, एरोबिक RESPIRATION होती है। ह्यूमन बीइंग के अंदर भी एरोबिक RESPIRATION होती है in the presence of oxygen. But कहीं कहीं मसल्स जो हैं हमारी बॉडी की, वहाँ पे एनारोबिक भी हो जाती है। एग्जाम्पल क्या रहेंगे भाई एनारोबिक के? एनारोबिक के एग्जाम्पल हैं yeast, bacteria, human muscle cell. Total human नहीं, ह्यूमन की जो मसल सेल है उसमें एनारोबिक हो सकता है, एक्सेट्रा रेस्पायर एनारोबिकली। ह्यूमन की जो मसल सेल है उसमें एनारोबिक RESPIRATION हो सकती है। यीस्ट और बैक्टीरिया ये एनारोबिकली ही रेस्पायर करते हैं, उनके अंदर जो RESPIRATION होगी in the absence of oxygen होगी वो। तो ये थे बेटा कुछ similarities and difference between aerobic and anaerobic RESPIRATION. Question number 3, why do we often sneeze when we inhale a lot of dust laden air? Dust laden air मतलब जो हमारे आसपास की हवा है, अगर उसके अंदर डस्ट पार्टिकल ज्यादा है, स्मोक ज्यादा है और ऐसी एयर हमारी नोज में चली जाए तो हमें स्नीजिंग आती है, हम छींकने लग जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? देखिए बेटा, जो हमारा जो नोज है, नोस्ट्रिल, उसका जो एयर पैसेज है जहाँ से एयर एंटर करती है, जैसे ही डस्ट, एयर या स्मोक पार्टिकल, अननोन पार्टिकल उसमें एंटर करते हैं, तो जो इंटरनल पार्ट है हमारा एयर पैसेज का, नोस्ट्रिल का, वहाँ पे हमें इरिटेशन सी होती है। इरिटेशन होते हैं ना, खुजली सी मचती है वहाँ पे, इरिटेशन। तो इस इरिटेशन की वजह से क्या होगा, जो हमारा नोज है वो जो अनवांटेड पार्टिकल है उसको बाहर की तरफ फेंक देता है, इसीलिए हमें स्नीजिंग स्टार्ट हो जाती है। Sneezing expel the unwanted particle from the inhaled air so that only clean air enter our body. Sneezing का जो प्रोसेस है वो जो अनवांटेड पार्टिकल होते हैं, जैसे स्मोक है, डस्ट है और कोई बैक्टीरिया वगैरह है, तो उनको बाहर फेंक देते हैं, एक्सपेल कर देते हैं, so that only clean air enter the body, ताकि एक क्लीन एयर ही बॉडी में एंटर कर सके। ऐसा नहीं है कि टोटल एयर ही क्लीन जाएगी, जो बहुत छोटे माइन्यूट पार्टिकल होंगे वो फिर भी चले जाएँगे, बट जो मेन जो पार्टिकल है जो हमें इरिटेशन करेंगे वो उनको हम एक्सपेल कर देते हैं। It usually occur because of the irritation in the upper breathing passage. जो हमारा अपर ब्रीदिंग पैसेज है, अपर ब्रीदिंग पैसेज कौन सा है, कौन से दो पैसेज हैं, एक तो माउथ से एयर एंटर करती है और एक नोस्ट्रिल से। तो जो नोस्ट्रिल है हमारा नोज, नोज का इंटरनल पार्ट, उसी को हम अपर ब्रीदिंग पैसेज कहेंगे। अपर, ऊपर वाला जो ब्रीदिंग पैसेज है। This irritation happen when we inhale some unwanted particle and they get trapped in our nasal cavity. तो हमारे नोज के जो अंदर का पार्ट है जिसको हम नेजल कैविटी कहते हैं, जब उसके अंदर वो अनवांटेड पार्टिकल ट्रैप हो जाते हैं, फंस जाते हैं, तो वहाँ पे इरिटेशन स्टार्ट हो जाती है।
और उस इरिटेशन से ही हमें क्या होती है, स्नीजिंग होती है। Smoke, dust particle etcetera are some of the unwanted particle that may cause sneezing. Smoke है, डस्ट है, और भी बहुत सारे माइन्यूट पार्टिकल होते हैं एयर के अंदर, ठीक है। वो कौन से पार्टिकल है? वो अनवांटेड पार्टिकल हैं जो स्नीजिंग का कारण बनते हैं। तो सिंपल EXPLANATION है बेटा कि क्यों हमें स्नीजिंग आती है। भाई जैसे ही एयर के अंदर से डस्ट पार्टिकल, स्मोक पार्टिकल हमारी नोस्ट्रिल में, नोज में एंटर करते हैं, वो वहाँ पे इरिटेशन स्टार्ट कर देते हैं और हमारी नोज जो है वो स्नीजिंग प्रोसेस स्टार्ट कर देती है। और उस स्नीजिंग प्रोसेस से क्या होगा, वो हमारी बॉडी से बाहर निकल जाते हैं। Take 3 test tube, fill three by fourth of each with water. Question number 4 है, label them A, B and C. 3 test tube हमने लेनी है, जैसे डायग्राम में आप देख पा रहे हैं। 3/4 यानी कि उसके 3 हिस्से पानी से हम भर देंगे, एक हिस्से को खाली छोड़ देंगे और उन पर लेबल कर देंगे A, B and C. Keep a snail in test tube A. Snail, snail देखा बेटा, वो, वो रेंग रेंग के चलता है, छोटा सा इंसेक्ट टाइप होता है हमारे पास। Snail, a water plant in test tube B, B में एक वाटर प्लांट हम लेंगे, and in C keep snail and plant both, और सी में प्लांट और स्नेल दोनों को ही हम रखेंगे। तो पहले क्वेश्चन समझिए, टेस्ट ट्यूब ए के अंदर हमारे पास सिर्फ स्नेल है, टेस्ट ट्यूब बी में ओनली ए वाटर प्लांट, <coughs> और टेस्ट ट्यूब सी के अंदर दोनों हमने रख दिए, एक स्नेल को भी रख दिया है और एक वाटर प्लांट को भी रख दिया है, क्योंकि स्नेल वाटर में सर्वाइव कर पाता है और वाटर प्लांट भी कर पाता है। Which test tube would have the highest concentration of carbon dioxide, किसके अंदर सबसे ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा होगी? तो बिना EXPLANATION को पढ़े ही आप सोचिएगा। स्नेल क्या करेगा, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करेगा और ऑक्सीजन को लेगा, क्योंकि एनिमल क्या करते हैं, मोस्टली यही करते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। तो टेस्ट ट्यूब ए के अंदर क्या हो सकता है भाई, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा हो सकती है ज्यादा। सेकंड में, सेकंड में क्या होगा, सेकंड में प्लांट, प्लांट क्या करेंगे भाई, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं। तो बी के अंदर क्या पॉसिबिलिटी है, बी के अंदर हो सकता है जो प्लांट है ये ऑक्सीजन को छोड़े और कार्बन डाइऑक्साइड लेता रहे। तो बी के अंदर किसकी पॉसिबिलिटी ज्यादा हो सकती है, ऑक्सीजन ज्यादा मिल सकती है हमें। अब सी में क्या होगा, सी जो टेस्ट ट्यूब है उसमें प्लांट जो ऑक्सीजन छोड़ेगा उस ऑक्सीजन को कौन ले लेगा, स्नेल, और स्नेल जो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ेगा उसको कौन ले लेगा, प्लांट। तो वहाँ पे दोनों का बैलेंस बराबर सा रहेगा, ना ज्यादा अमाउंट में ऑक्सीजन मिलेगी ना ही ज्यादा अमाउंट में कार्बन डाइऑक्साइड मिलेगी।
तो इन तीनों में से किसमें मिलने की ज्यादा पॉसिबिलिटी है? टेस्ट ट्यूब ए के अंदर, क्योंकि एक टेस्ट ट्यूब में स्नेल है और स्नेल क्या करेगा? ऑक्सीजन को लेगा, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ेगा, ऑक्सीजन लेता रहेगा, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता रहेगा। इसलिए टेस्ट ट्यूब ए के अंदर ज्यादा अमाउंट में कार्बन डाइऑक्साइड होगी। चलिए EXPLANATION करते हैं। Test tube A will have the highest concentration of carbon dioxide. CO2 क्या होता है बेटा? Carbon dioxide. This is because the test tube A contains snail. Snail is an organism that breathe in O2. O2 means oxygen. ये बेटा मैंने जानबूझ के यहाँ पे क्या लिए हुए हैं, उनके सिंबल लिए हुए हैं ताकि आपको सिंबल भी याद हो जाए। Oxygen O2 and breathe out CO2, carbon dioxide को ब्रीद आउट करेगा। Hence carbon dioxide concentration increases in the test tube A. Test tube A के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ जाएगी। टेस्ट ट्यूब बी में क्या होगा? Test tube B contain a water plant which take in carbon dioxide for food synthesis and give out oxygen. Test tube B में ऑक्सीजन ज्यादा होगी हमारे पास। टेस्ट ट्यूब सी में क्या होगा? Test tube C contain both a snail and a plant. The carbon dioxide produced by the snail is utilized by the plant for its food synthesis, and the O2 यानी कि oxygen released by the plant is utilized by the snail for respiration. Snail उसको यूज कर लेगा RESPIRATION के लिए। Therefore test tube A has the highest concentration of CO2. Test tube A के अंदर सबसे ज्यादा अमाउंट में कार्बन डाइऑक्साइड हमें मिलेगी। That the simple EXPLANATION. बिल्कुल टेस्ट ट्यूब को देखते ही हमें पता लग गया था कि जहाँ पे ओनली स्नेल है वहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा होगी। क्वेश्चन नंबर 5 और इसके तीन पार्ट है बेटा। क्या करना है आपने यहाँ पे? Tick the correct answer, correct answer को टिक करना है। In cockroach air enter the body through. Cockroach में जो एयर है वो कहाँ से एंटर करती है? क्या लंग से एंटर करती है? नहीं। गिल्स से? No. Spiracles? Yes. Skin? No. तो कौन सा आंसर रहेगा? स्पाइरेकल्स। ठीक है, स्मॉल स्मॉल ओपनिंग होती है उनकी स्किन में, ठीक है, तो वहाँ से बॉडी पे होती है, स्किन पे नहीं, बॉडी में स्मॉल स्मॉल होल होते हैं जिनको हम स्पाइरेकल्स बोलते हैं, उनके थ्रू एयर एंटर करती है। किसके अंदर? कॉकरोच के अंदर। ठीक है, तो क्या आंसर रहेगा? स्पाइरेकल्स। स्पाइरेकल्स के थ्रू एयर एंटर करेगी।
B part, during heavy exercise we get cramps in the legs due to the accumulation of. Heavy exercise से बॉडी के अंदर क्रैम्प्स आ जाते हैं, किसकी वजह से, क्या कारण रहता है, क्या मेन कारण है, क्या ऐसा प्रोड्यूस होता है वहां पे? तो बेटा एनारोबिक RESPIRATION होती है और हमारी बॉडी में अगर एनारोबिक RESPIRATION है तो क्या प्रोड्यूस होगा वहां पे? Lactic acid, yes. Carbon dioxide, no. Lactic acid, yes. Alcohol, no. Water, no. क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड वाटर तो चाहे एरोबिक RESPIRATION चाहे एनारोबिक दोनों में ही प्रोड्यूस होते हैं, बट डिफरेंस क्या रहता है एनारोबिक में? लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस होता है हमारी बॉडी के अंदर। और अगर यही बॉडी को छोड़ के यीस्ट का केस होता तो आंसर क्या रहता हमारा? अल्कोहल। यीस्ट में लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस नहीं होगा, यीस्ट या बैक्टीरिया के केस में क्या प्रोड्यूस होता है? अल्कोहल प्रोड्यूस होता है। ऐसा भी क्वेश्चन चेंज हो सकता है, तो आपने क्रैमिंग नहीं करनी है, आपने समझना है कंसेप्ट को कि कब अल्कोहल प्रोड्यूस होता है एनारोबिक में और कौन से केस में लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस होता है। अगर तो हम मसल सेल ह्यूमन बीइंग की या एनिमल में बात करेंगे तो लैक्टिक एसिड प्रोड्यूस होगा एनारोबिक RESPIRATION में, और अगर हम यीस्ट और बैक्टीरिया के बारे में बात करेंगे कि यीस्ट और बैक्टीरिया में एनारोबिक RESPIRATION होती है तो क्या प्रोड्यूस होगा, वहां पे प्रोड्यूस होता है बेटा अल्कोहल। इसीलिए दो इक्वेशन आपको लिखवा रखी है, दो इक्वेशन। तो लैक्टिक एसिड है बेटा हैवी एक्सरसाइज के केस में। Normal range of breathing rate per minute in an average adult person at rest. Rest पे एक एवरेज जो नॉर्मल पर्सन है उसका ब्रीदिंग रेट कितना होता है? यस, कई बार हमने डिस्कस किया है, कितना होगा? 15 टू 18 ब्रीद पर मिनट। एक मिनट में 15 से 18 ब्रीद हम लेते हैं नॉर्मल कंडीशन में। और ये एक्टिविटी मैंने आपको घर पे करने के लिए भी कही थी कि आप एक स्टॉप वॉच ले या मोबाइल के अंदर स्टॉप वॉच को स्टार्ट करें और काउंट करें कि एक मिनट में आप कितने ब्रीद करते हैं। ब्रीद का मीनिंग क्या रहेगा? एक इनहेलेशन और एक एक्सहेलेशन। एक बार एयर एंटर होगी, एक बार एयर बाहर निकलेगी, उसको हम वन ब्रीद कहेंगे। इस तरह से आप काउंट करें, क्या आप ये 15 से 18 की रेंज के बीच में आएंगे? ठीक है, इस तरह से काउंट करना आपने। तो during exhalation, D part, during exhalation ribs, हमारी जो रिब्स हैं, ठीक है, जो चेस्ट है, चेस्ट का इंटरनल पार्ट जो रिब्स होती हैं, ठीक है, जिसके अंदर बोन्स हैं, तो उसकी क्या मूवमेंट रहेगी? मूव्स आउटवर्ड, नो, आउटवर्ड तो इनहेलेशन में होता है। मूव्स डाउनवर्ड, यस, जब हम हवा बाहर छोड़ते हैं तो हमारी जो रिब्स हैं, हमारी जो चेस्ट है वो अंदर की तरफ जाती है, डाउनवर्ड, नीचे की तरफ जाएगी। Moves upward, no. Do not move at all, no, move तो करती है, तो कैसा रहेगा? Move downward.
मैच द कॉलम, बेटा फर्स्ट और सेकंड को ये मैच करना है, ये बुक के अंदर से आप करेंगे इसको भी तो ज्यादा बढ़िया रहेगा। यहाँ पे तो मैंने डायरेक्ट आंसर ही दिया हुआ आपका। तो यीस्ट किससे क्या प्रोड्यूस करता है? Alcohol. Yeast alcohol. Diaphragm, pronunciation देखिए बेटा, जी साइलेंट रहेगा। डायफ्राम, डायफ्राम जो है वो चेस्ट कैविटी के साथ रहेगा। चेस्ट कैविटी यानी कि जो हमारा लंग्स होते हैं उनका जो बेस है, उनका जो फ्लोर है, उसको क्या कहते हैं हम? डायफ्राम। स्किन, स्किन अर्थवॉर्म से रिलेटेड है, क्योंकि अर्थवॉर्म कहाँ से, कहाँ से क्या कर लेता है एयर, कहाँ से करेगा एक्सचेंज ऑफ गैस? स्किन के थ्रू। लीव्स, लीव्स में क्या होते हैं? छोटे छोटे टाइनी पोर होते हैं जिनको हम क्या कहते हैं? स्टोमेटा कहते हैं, स्टोमेटा। फेस, गिल्स, गिल्स के थ्रू क्या करते हैं वो? सांस लेते हैं। Frog, frog lungs and skin, frog जो है, फ्रॉग के पास लंग्स भी हैं और स्किन भी है, किसके लिए? ब्रीदिंग करने के लिए, एक्सचेंज ऑफ गैसेज के लिए, ठीक है। ट्रैकिया, ट्रैकिया किसी से मैच नहीं हो रहा है यहाँ पे, तो ट्रैकिया को हम अनमैच्ड छोड़ देंगे, उसको किसी से मैच नहीं करेंगे, नहीं करेंगे, नहीं करेंगे। Question number 7, mark the T if the statement is true, F if the statement is false. True and false. During heavy exercise breathing rate of the person slow down. Heavy exercise में क्या ब्रीदिंग रेट स्लो डाउन होगा? कभी भी नहीं होगा, हमेशा ही ब्रीदिंग रेट इंक्रीज होता है, फास्ट होता है। तो क्या है ये? It is a false statement, false. Plant carry out photosynthesis only during the day and respiration on at night. कि दिन के टाइम में क्या करते हैं? फोटोसिंथेसिस करते हैं और रेस्पिरेशन रात को करते हैं। बेटा फोटोसिंथेसिस तो दिन में होगा, ये ठीक है, बट रेस्पिरेशन तो वो हर टाइम करते रहेंगे। रेस्पिरेशन दिन और रात पे डिपेंड नहीं करती, so it is a false statement, ठीक है। रेस्पि-, फोटोसिंथेसिस तो दिन में होगी क्योंकि फोटोसिंथेसिस के लिए सनलाइट चाहिए, बट रेस्पिरेशन प्रोसेस तो हर ऑर्गेनिज्म में हर टाइम होता रहता है। Third one, frogs breathe through their skin as well as their lungs. Yes, it is a true statement, it is true. Frogs skin और लंग्स दोनों के थ्रू क्या करते हैं? ब्रीद करते हैं। Fishes have lungs for respiration, बिल्कुल ही फॉल्स स्टेटमेंट है। फिश के पास लंग्स नहीं होते, क्या होते हैं? क्या होंगे बेटा? यस, फिश के किसके थ्रू करेंगे? गिल्स के through. Yes, gills. The size of the chest cavity increase during inhalation. Yes, inhalation में हमारी जो चेस्ट कैविटी है उसका साइज इंक्रीज हो जाता है। It is a true statement, it is true.
क्वेश्चन नंबर एट बेटा ये पजल सॉल्विंग है, इसको आप बुक में ही करेंगे, ठीक है। तो हम क्वेश्चन नंबर नाइन करते हैं। क्वेश्चन नंबर एट आप बुक में एक पजल है, उसको पजल को वहीं पे सोल्व करें। और वैसे भी पजल वाले आपके मेंटल एबिलिटी के क्वेश्चन होते हैं, ये एग्जामिनेशन पॉइंट व्यू से नहीं होते हैं। तो the at an mountaineers carry oxygen with them because mountaineer carries oxygen with them because at an altitude of more than 5 kilometer there is no air. कि 5 किलोमीटर से अबव कोई एयर नहीं है, नहीं ऐसा नहीं है बेटा। Amount of air available to a person is less than the available on the ground. Yes, ऐसा होता है। माउंटेनरी कौन होते हैं? जो पहाड़ों पे जाते हैं, पर्वतारोही जिसको हम कहते हैं। सपोज करो किसी को माउंट एवरेस्ट पे जाना है, तो माउंट एवरेस्ट पे जैसे जैसे हम हाइट पे जाते हैं तो ऑक्सीजन का लेवल कम होता चला जाता है, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन कम हो जाएगी, ठीक है। तो इसीलिए वो क्या करते हैं, ऑक्सीजन के सिलेंडर, छोटे-छोटे ऑक्सीजन सिलेंडर अपने साथ लेके चलते हैं। The amount of air available to a person is less than the that available on the ground. Ground पे जितनी हमें ऑक्सीजन मिलती है, माउंटेन पे उससे कम मिलेगी। The temperature of the air is at higher than the ground. No, temperature की कोई बात नहीं है, और हायर नहीं होगा, लो ही होगा वहां पे। तो pressure of air higher than the ground, air pressure भी डिक्रीज होता है जैसे जैसे हम हाइट पे जाते हैं। सो जो बी ऑप्शन है that is the correct answer. The amount of air available to a person is less than that available on the ground. Ground पे जितना हमें एयर मिलती है, एयर यानी कि ऑक्सीजन मिलती है, जैसे किसी हाइट पे हम जाते हैं, पहाड़ों पे जाते हैं, तो ऑक्सीजन कम हो जाती है। इसीलिए जो माउंटेनरी होते हैं, जो काफी ऊंचे ऊंचे पहाड़ों पे चढ़ते हैं, वो अपने साथ ऑक्सीजन के छोटे छोटे सिलेंडर साथ में लेके जाते हैं, ऑक्सीजन सिलेंडर। तो ये थी बेटा आज की हमारी एनसीईआरटी के क्वेश्चन आंसर की Explanation. इसमें से कोई डिफिकल्टी है तो आप मेरे से पूछ सकते हैं। Yes Rajan sir,
Yes sir.
Rajan.